करें। नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ। महाराष्ट्र में जब तक फ्लोर टेस्ट नहीं हो जाता है तब तक सत्ता का संघर्ष यूं ही चलता रहेगा। विधायकों की परेड होगी, खरीद बिक्री होगी, होटल बदले जाएंगे और न जाने क्या क्या होगा। बट सवाल ये है कि एनसीपी प्रमुख Sharad Pawar, जो राजनीति के बड़े खिलाड़ी माने जाते हैं, बहुत ज़्यादा उनको अनुभव है, क्यों भतीजे का इतना मान मनोबल कर रहे हैं? कहाँ पे वो पेज फंसा हुआ है जिसकी वजह से उन्हें लग रहा है कि यदि Ajit Pawar पाले में नहीं आए तो खेल बिगड़ सकता है? दरअसल इसके पीछे जो है कानूनी पहलू है। जब Ajit Pawar का विधा, को विधायक दल का नेता चुना गया था तब पूरे 54 विधायकों ने उन्हें विधायक दल का नेता चुना था और जब उन्हें पद से हटाया गया तब उस समय 41 42 विधायक मीटिंग में मौजूद थे। Ajit Pawar ने राज्यपाल को जो चिट्ठी सौंपी है वो विधायक दल का नेता चुना जाने वाला, यानी कि चौवन विधायकों के हस्ताक्षर वाली चिट्ठी सौंपी है। बावन फिफ्टी टू विधायक वापस आ गए हैं Sharad Pawar के पाले में। एक Ajit Pawar बचे हैं और उनके साथ एक और विधायक बचे हैं। फिर इतना चिंतित क्यों है Sharad Pawar? भतीजा प्रेम उनको सता रहा है या सत्ता का प्रेम सता रहा है या अपनी बेइज्जती लग रही है? तो दरअसल जो कानूनी विशेषज्ञ हैं वो ये कह रहे हैं कि जो प्रोटेम स्पीकर का चयन होगा, जो नियुक्ति होगी, वो तो राज्यपाल का विशेषाधिकार है, चाहे तो सीनियर मोस्ट एमएलए को बना सकता है और चाहे तो जो पैनल बना के भेजा जाएगा उसमें से किसी को जो वो प्रोटेम स्पीकर बना सकता है, ये उसकी मर्जी के ऊपर है। तो प्रोटेम स्पीकर क्या करेगा, विधायकों को शपथ दिलाएगा और उसके बाद स्पीकर का चुनाव कराएगा। अब स्पीकर जो भी चुना जाएगा, पहले ही तो सरकार की परीक्षा वहीं पे हो जाएगी, चाहे बीजेपी हो और चाहे शिवसेना एनसीपी कांग्रेस हो, जिसका स्पीकर बनेगा वहीं पे एक तरह से विश्वास मत या आप कह सकते हैं कि कि, किसके पास कितना संख्या बल है पता चल जाएगा। लेकिन उसके बाद स्पीकर कराएगा फ्लोर टेस्ट। उसके बाद यदि इधर जो विधायक दल के नेता चुने गए हैं जयंत पाटिल एनसीपी के और उधर जो है Ajit Pawar, दोनों ने व्हिप जारी कर दिया तो फिर क्या होगा, किसकी बात मानी जाएगी, फिर कौन इसका फैसला करेगा? तो बीजेपी की जो स्ट्रेटजी है कि किसी तरह से अपना स्पीकर बनाना है। अब स्पीकर बना पाते हैं नहीं बना पाते हैं वो बात की बात है। और यदि बीजेपी का स्पीकर बन गया तो Ajit Pawar यदि व्हिप जारी करते हैं और उस व्हिप का उल्लंघन करके विधायक मतदान करते हैं और उस स्पीकर ने इनको रिकॉग्निशन दे दिया कि हम इनको मानते हैं, तो फिर क्या होगा, फिर सरकार फंस जाएगी। और बीजेपी की कोशिश ये है कि यदि हमारी सरकार नहीं बन पाती है तो पेंच ऐसा फंसा दो कि फिर राष्ट्रपति शासन लग जाए। और शिवसेना एनसीपी और कांग्रेस की कोशिश ये है कि किसी तरह से दोबारा राष्ट्रपति शासन न लगे, बल्कि लोकप्रिय सरकार बने, चुनी हुई सरकार बने।
तो Sharad Pawar जो बार बार फिलर भेज रहे हैं भतीजा Ajit Pawar के पास, वो इसी वजह से भेज रहे हैं। और Ajit Pawar ने कल ट्वीट करने से पहले संवैधानिक विशेषज्ञों से राय ली थी, उनसे पूछा था, उसके बाद वो ट्वीट किए थे कि मैं अभी भी एनसीपी में हूँ, एनसीपी विधायक दल का नेता हूँ, Sharad Pawar हमारे नेता हैं। वो बहुत ही आ, कानूनी परामर्श करने के बाद ये बात बोल रहे हैं। वो यहीं पे फंसाना चाहते हैं, चाहे Sharad Pawar जितने बड़े धुरंधर खिलाड़ी हों सियासत के, यहीं पे एनसीपी को फंसाना चाहते हैं। घरेलू जो झगड़ा है, उस घरेलू झगड़े में दूरियां काफ़ी बढ़ चुकी है। जिस तरीके से Sharad Pawar की बेटी सुप्रिया सुले का आ, अभी आ, सुबह के अखबारों में फ़ोटो छपा है और सोशल मीडिया पे भी घूम रहा है, उसमें जो है आदित्य ठाकरे एक तरफ हैं, एक तरफ रोहित पवार हैं, यानी कि उनके दूसरे चाचा के बेटे। आ, आ, तो आ, एक और उसमें तीन चार लोगों का फोटो है उस उसमें। तो साफ साफ रोहित पवार से और सुप्रिया सुले की नज़दीकी दिख रही है। और इसी रोहित पवार की वजह से Ajit Pawar जो है नाखुश हैं कि उनके बेटे पार्थ पवार के सिर पे हाथ रखने के बजाय Sharad Pawar ने हाथ रख दिया रोहित पवार के सिर पे। रोहित पवार जो है Sharad Pawar के सबसे बड़े भाई के पोते हैं। तो घर का वो झगड़ा अलग है और कानूनी पेच इधर अलग है, जिसकी वजह से बार बार Sharad Pawar कभी जा रहे हैं धनंजय मुंडे, कभी जा रहे हैं छगन भुजबल, कभी किसी नेता को भेजा जा रहा है उनके पास, कभी किसी नेता को भेजा जा रहा है। और यहाँ तक कि ढाई साल के मुख्यमंत्री का ऑफर दिया गया है कि वहाँ पे यदि सरकार चलती है बीजेपी की, तब तो आप ढाई पाँच साल डिप्टी चीफ मिनिस्टर ही रहेंगे ना, यहाँ हम आपको डिप्टी चीफ मिनिस्टर भी बनाएंगे और ढाई साल के लिए मुख्यमंत्री भी बनाएंगे। Ajit Pawar जो है कल के सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें लग रहा है कि यदि सुप्रीम कोर्ट का फैसला इस पाले के हक में आया तो इधर रह लेंगे, क्योंकि जो बीजेपी से उनका वायदा हुआ है, दो मामले जो चल रहे हैं, सिंचाई घोटाला और जो है वो बैंक घोटाला, तो उधर से कार्रवाई शुरू हो गई है। क्लीन चिट आज नौ मामलों में उनको मिल गया। सिंचाई घोटाले में तीन हज़ार टेंडर हुए थे, उसमें से नौ मामलों में क्लीन चिट मिला है। और यदि इधर पाला भारी पड़ा तो हम इधर चले जाएंगे। तो अभी के डेट में, यानी कि आज जिस समय हम आपसे बात कर रहे हैं, सबसे ज़्यादा मजबूत और सबसे ज़्यादा खुशहाल और कह सकते हैं कि जिसके दोनों हाथ में लड्डू है, वो Ajit Pawar हैं, क्योंकि दोनों पाला जो है, दोनों पक्ष जो है उनको मनाने में जुटा है, अपनी तरफ खींचने में जुटा है। अब एक सवाल ये भी उभर रहा है कि जब बीजेपी को पता चल गया कि Ajit Pawar के साथ विधायक नहीं है, तो फिर बीजेपी Ajit Pawar को क्यों इतना वैल्यू दे रही है? और ये सच है कि यदि चाचा Sharad Pawar डबल गेम नहीं कर रहे हैं तो आज के डेट में शिवसेना, एनसीपी और कांग्रेस का पलड़ा भारी है। तो वो इसलिए कर रहे हैं कि बीजेपी या तो सत्ता में मैं, यानी कि बीजेपी, और नहीं तो फिर राष्ट्रपति शासन, इस फार्मूले पे काम कर रही है। और इधर जो दूसरे पक्ष का की जो रणनीति है उसमें यह है कि सत्ता से उनको हटाओ, यानी कि विश्वास मत हासिल मत करने दो और अपनी सरकार बनाओ, चाहे इसके लिए Ajit Pawar को ढाई साल के लिए सीएमसी देनी पड़े। तो इस वजह से Ajit Pawar की वैल्यू बढ़ गई है। और आज का रात, जो आज की रात है, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होने वाली है, क्योंकि एनसीपी के जो है सारे नेता जिनसे Ajit Pawar के अच्छे रिश्ते हैं वो लगे हुए हैं उनको मनाने में। और अभी शाम को थोड़ी देर बाद जो है, जैसा कि संजय राउत ने ट्वीट किया है कि एक सौ बासठ विधायकों की होटल में परेड कराई जा रही है। तो ये एक बात तो क्लियर है, जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट में एक सौ चौवन विधायकों की इन्होंने लिस्ट दी और एक सौ बासठ विधायकों की परेड कराने की बात है, यानी कि Sharad Pawar खेमे से छिटक करके जो विधायक Ajit Pawar के साथ चले गए थे उनमें से एक एक करके सब आ गए हैं। एक विधायक और एक वो खुद, दो लोग जो है सिर्फ उनके साथ रह गए हैं। तो अब ये देखना है कि Ajit Pawar Ajit Pawar कौन सा रास्ता चुनते हैं, किस पाले में जाते हैं। अभी तक तो वो बीजेपी के साथ हैं, नहीं माने, आज खूब मनाया गया वो नहीं माने। तो कल के घटना क्रम पे सब कुछ डिपेंड करेगा। सबसे सबसे जो सबकी नज़र जो लगी हुई है वो है सुप्रीम कोर्ट का फैसला, और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद Ajit Pawar का डिसीजन किधर जाना है, डिप्टी सीएम पाँच साल तक रहना है या सीएम बनना है ढाई साल के लिए। तो इस इस कुछ फार्मूले पे काम हो रहा है। ऊँट किस करवट बैठेगा अभी कुछ नहीं कहा जा सकता, क्योंकि दोनों पक्ष से जोर आजमाइश चल रही है। जैसे ही सुप्रीम कोर्ट में मामला सेटल होगा उसके बाद होटल से लेकर के सड़क तक साम दाम दंड भेद सब यूज होगा। किसकी सरकार बनेगी कुछ नहीं कहा जा सकता, या महाराष्ट्र एक बार फिर से राष्ट्रपति शासन के आगोश में जाएगा। जैसे इसमें कोई और अपडेट मिलेगा हम आपको अपडेट कराएंगे। आप देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.